तीसा शेत्र की कोटी पंचायत में एक व्यक्ति की ढाक से गिरने से मौत हो गई यह हादसा बुधवार देर रात को हुआ संजीव कुमार पुत्र परस राम गाव सडाला डाक घर कोटी तसील का रहने वाला था पुलिस ने पोस्ट मार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया है संजीव कुमार काम से छुट्टी के बाद शाम को वापस घर जा रहे थे जब घर के समीब चेली नामक स्थान पर पहुँचे तो अचानक पैर फिसने के कारण करीब 200 मीटर घरी खाई में जा गिरे मौके पर मौझूद लोगों ने परिजनों को सूचित किया घायल संजीव को खाई से निकाल कर चंबा मेडिकल कॉलेज लाया गया यहाँ चिकित्सक ने संजीव को मौझूद खोशित कर दिया मौके पर पहुचकर पुलिस ने कागजी कारवाई पूरी की परिजनों के बयान भी दर्स किये परिजनों ने किसी पर संदेह नहीं जताया है वहीं प्रशासन ने मौतक के परिजनों को 10,000 रुपे की फौरी राहत दी है इस भी अभिशेक यादव ने बताया कि पुलिस ने पोस्त मार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया है आगामी जान चल रही है